हेलो प्रेंड्स मेरा नामे कोच की इरुपटेल आजम बात करने वाले हैं एसी हल्दी टिप्स के बारे में जिस्से आपको अपनी लाइप में डेली बेजिस पे फोलो करना चाहिए इससे आप एक हल्दी लाइपस्टायल जी सकते हैं नमबर वन है काफी सारे लोगों को सुबह उठने के बाद गुनगुने पानी की सेवन करने की आदद रहती है तो वह बेस्ट है उठने के बाद आप दो गलास नोर्मल गुनगुना पानी का सेवन कीजिए जिससे आप एक हल्दी लाइपस्टायल जी सकते हैं नमबर 2 है उठने के बाद काफी सारे लोगों को चाइक सेवन करने की आदध रहती है वह भी खाली पेड छाइक सेवन नहीं करना चाहिए वह उससे काफी सारी साइड साइड इपेक्ट हो सकती है नमबर थ्री है यदि आपको फीट रही ना है तो सुबह उठने के बाद एक गंटा योगा अन्यथा वर्काउट का निकाले जिससे आप फीट और हेल्दी रह सकते हैं नमबर फॉर्थ है यदि आपकी कोई मेडिशिन शरू है दवाई आप खा रहे हैं तो उसको आप थंड़े पानी के साथ मत लीजिए नॉर्मल पानी अन्यथा मिल्क के साथ यानिकी दूद के साथ लीजिए वह उसमें आपकी सारी मदद करेगा नमबर फाई है यदि आप फ् मदद कर दीजिएगा क्योंकि सामके सोते समय खटे फोलों का सेवन नहीं करना चाहिए सात्वा है पूरे दिन में हम जो खाना खाते है तो उस खाने को कम से कम हमको हमारे भू में 32 टाइम यानिकी 32 टाइम हमको चबाना चाहिए वह मेरी हेल्दी रहने में बहुत सारी मदद करेगा खाने में कभी सफ़ेद नमग का यूज नहीं करना चाहिए आपको प्रयोग करना है खाने में तो सिद्धा नमग का प्रयोग कीजिए वह आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा नमबर एड है आप खाने के बाद काफी सारे लोगों को पानी पीने की आ खाने के बाद आपको मुह साफ करने के लिए पानी पीना चाहिए ये सारी टिप्स आपको हेल्दी रहने में मदद रूप करेगी थैंक्यू एरिमर्ट दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा आपने दोस्तों के साथ सेर कीजिएगा और सब